Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग देखेंगे chapter 7 Food. ओके, तो अभी ना फूड के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। कहता है we have already learn about the importance of food for human beings and other animals. Previous class I have we have also learn about different types of food obtained from plants and animals. पिछले क्लास में ना हम लोग पढ़ चुके हैं कि कौन-कौन सा सोर्सेस है फूड का, यानी कि food obtain from plants and animals. कौन-कौन से फूड हमको मिलते हैं प्लांट से और कौन-कौन से फूड हमको मिलते हैं एनिमल से, इसके बारे में ना हम लोग पढ़ चुके हैं। देखिए यहाँ पे हम लोगों को पिक्चर दिखाया गया है। कहता है given below are the pictures of some food items that we get from plants and animals. कुछ यहाँ पे दिखाया गया है पिक्चर में कि कौन-कौन से फूड आइटम को हम लोग प्लांट से प्राप्त करते हैं और कौन-कौन से फूड आइटम को हम लोग एनिमल से प्राप्त करते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे और पहचानेंगे कि कौन-कौन सा फूड आइटम हमको एनिमल से मिल रहा है और कौन-कौन सा फूड आइटम हमको प्लांट से मिल रहा है। तो बहुत ही सिंपल, आप देखिए ये बो-, ये जो बोतल आप देख रहे हैं इसमें क्या है ना, इसमें मिल्क है। ओके, तो ये कहाँ से मिलेगा हमको, ये हमको मिल जाएगा एनिमल से मिलेगा ना। ओके, दूसरी बात कर लेते हैं। आप देखिए यहाँ पे क्या है, फ्रूट बनाना है, ये आपको कहाँ से मिल जाएगा, ये आपको मिल जाएगा प्लांट से। ओके, तो आप बहुत ही आसानी से इसको सेपरेट कर सकते हैं कि कौन-कौन सा प्लांट से मिलता है, कौन-कौन सा एनिमल से मिलता है। यहाँ पे आप देखिए बटर देख रहे हैं ना, तो ये भी आपको कहाँ से मिल रहा है, एनिमल से मिल रहा है। और इसी तरह से आप यहाँ और भी फ्रूट्स देख रहे हैं, ये सारे के सारे फ्रूट्स कहाँ से मिल रहे हैं आपको, प्लांट से मिल रहे हैं। ओके, चलिए, तो बहुत ईजिली हम लोग इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पे यहाँ पे एक कॉलम दिया हुआ है, टेबल, कहता है फूड फ्रॉम प्लांट्स। ओके, कौन-कौन से फूड ऐसे हैं जो प्लांट से मिलते हैं और फूड फ्रॉम एनिमल्स। तो यहाँ पे हम लोग ना इस कॉलम को फिल करेंगे कि प्लांट से मिलने वाले फूड आइटम कौन-कौन हैं, एनिमल से मिलने वाले फूड आइटम कौन-कौन से हैं। तो आइए हम लोग इसको फिल कर लेते हैं। तो आइए हम लोग यहाँ पे पहले देखेंगे फूड फ्रॉम प्लांट्स। तो प्लांट से कौन-कौन से फूड आइटम मिलेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख रहे हैं पिक्चर में क्या दिख रहा है ना, वेजिटेबल्स, ये देखिए। ओके, ये भी हमको प्लांट से मिलेगा। और इधर क्या देख रहे हैं, फ्रूट्स, ये हमको प्लांट से मिलेगा। ओके, ये आप देखिए यहाँ पे चपाती हम लोग को दिख रहा है, ये भी प्लांट से मिलेगा। और ये हमारा क्या है ना, पल्सेस, ये भी प्लांट से मिल रहा है। और ये देखिए राइस है, तो ये भी हमको प्लांट से मिल रहा है। तो आइए ये सबको हम यहाँ पे नोट करते हैं। तो फूड फ्रॉम प्लांट्स, इसमें हम लोग पहले लिखेंगे वेजिटेबल्स। ओके, चलिए वेजिटेबल्स लिख दिए। फिर हम लोग लिखते हैं फ्रूट्स, तो फ्रूट्स लिख दिए। और इसके बाद हमने क्या देखा, हमने देखा पल्सेस को, तो यहाँ पल्सेस लिख दिए। ओके, और इसके बाद हम देखें राइस, तो यहाँ पे राइस लिख दिए। और इसके बाद हम देखें चपाती, तो यहाँ पे हम चपाती को भी लिख दिए। ओके, तो ये सब क्या हो गया ना, प्लांट से मिलने वाले फूड आइटम को हमने यहाँ पे नोट कर दिया है। ओके, कितने नोट किए हैं हम लोगों ने, टोटल फाइव। तो आइए अब हमारे पास है फूड फ्रॉम एनिमल्स। तो एनिमल्स से मिलने वाले कौन कौन से फूड हैं इसके बारे में थोड़ा बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्या क्या देख रहे हैं पिक्चर में। तो पहले मिल्क यहाँ पे देखिए, फिर बटर आपको दिख रहा है, फिर ये एग्स दिख रहे हैं। ओके, और यहाँ पे आपको हनी दिख रहा है, ये भी आपको एनिमल से मिलेगा। और कुछ आपको देखिए यहाँ पे मीट आपको दिख रहा होगा, फिश दिख रहा होगा, है ना, तो उसको हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं। आइए तो सबसे पहले हम लोग नोट करते हैं यहाँ पे मिल्क। ओके, मिल्क अपना एनिमल से मिलता है हमको। इसके बाद हमने क्या देखा, एग्स, तो एग्स को यहाँ पे नोट कर दीजिए। तो आप यहाँ पे और भी क्या लिखेंगे, एग्स लिख दिए, फिर आप बटर को लिखिए। ओके, ये भी हमको कहाँ से मिलता है, एनिमल से मिल रहा होता है बटर। इसके बाद आप हनी को लिखिए, ये भी आपको एनिमल से मिलेगा। और आपका कुछ छूट गया, मीट आप लिख दीजिए। ओके, तो मीट हम लोग खाते हैं ना, वो भी हमको कहाँ से मिलेगा, हमको मिलता है एनिमल से। तो इस तरह से टोटल कितने हो गए हम लोगों ने टोटल यहाँ पे फाइव फूड आइटम्स ऐसे नोट किए हैं जो वो कहाँ से मिल रहा है, एनिमल से मिल रहा है। ओके, तो इस तरह से आप भी नोट कर लेंगे। नेक्स्ट हम लोग बढ़ेंगे नेक्स्ट पेज में। यहाँ पे कहा गया है we eat a variety of food stuff. हम लोग बहुत तरह के फूड आइटम्स को खाते हैं। We eat a variety of food stuff, they contain different nutrients. Okay, अभी हम लोग को ये समझना पड़ेगा कि न्यूट्रिएंट्स क्या होता है। ओके, तो आइए हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए न्यूट्रिएंट्स क्या है। तो nutrients are the substances present in the food. Nutrients क्या हैं, तो वैसे सब्सटेंसेस जो फूड आइटम में प्रेजेंट होते हैं। They provide us energy, help us grow, keep us healthy, healthy, disease free and strong. Okay, ये हो गया अपना न्यूट्रिएंट्स। तो न्यूट्रिएंट्स के बारे में हम लोग क्या जानेंगे कि ये फूड आइटम में पाए जाते हैं, फूड आइटम में पाए जाने वाले सब्सटेंसेस होते हैं जो हम लोगों के आ, हम लोगों को एनर्जी दे रहा होता है, हम लोगों को ग्रो करने में हेल्प करता है और हम लोग को हेल्दी रखता है, डिजीज फ्री रखता है और स्ट्रॉन्ग रखता है। ओके, तो यहाँ पे कुछ न्यूट्रिएंट्स के नेम है हमारे पास, वो हम लोग लर्न करेंगे। इसमें से पहला हो गया कार्बो Carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals, ये सब क्या है ना मेन न्यूट्रिएंट्स हैं जो हमारे फूड आइटम में प्रेजेंट होते हैं। इसका नाम हम लोग लर्न करेंगे। These nutrients have different functions and are found in different food items. ये जितने भी न्यूट्रिएंट्स के हम लोग नेम लिए ना, ये सारे न्यूट्रिएंट्स अलग-अलग फूड आइटम में पाए जाते हैं और इसका काम भी अलग-अलग होता है। ओके, देखिए functions and are found in different food items, इसका अलग अलग-अलग फंक्शन होता है हमारे बॉडी में। तो अभी हम जानेंगे कि कार्बोहाइड्रेट का क्या फंक्शन है, प्रोटीन का क्या फंक्शन है, फैट का क्या काम है, विटामिन्स का क्या काम है। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम लोग इसको लर्न करेंगे। They are important for our body in one or other way. Okay, the foods that we eat should provide various nutrients to our body so that we stay healthy and strong. हम जो फूड आइटम लेते हैं उसमें अलग-अलग न्यूट्रिएंट्स होने चाहिए ताकि हमारा बॉडी हेल्दी रहे, हम लोग हेल्दी बने रहें और हमारा बॉडी भी स्ट्रांग रहे। ओके, फूड आइटम में अलग-अलग तरह के न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होने चाहिए चाहिए। लिखिए, आप देखेंगे हम लोग यहाँ पे कहता है let us classify different foods on the basis of functions performed by them. तो कौन-कौन से फूड आइटम, जितने भी अभी फूड आइटम हैं उसको हम उसके फंक्शंस के बेसिस पे क्लासीफाई करेंगे। तो फर्स्ट हमारे पे यहाँ पे है, देखिए एनर्जी गिविंग फूड्स, वैसे फूड्स जिससे हमको एनर्जी मिलता है। ओके, तो इसमें ना बेसिकली क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स, ये आप लर्न करेंगे। एनर्जी गिविंग फूड में कौन से न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं, तो कार्बोहाइड्रेट या फैट्स ये प्रेजेंट होता है जिससे हमको एनर्जी मिलता है। ये क्या है, न्यूट्रिएंट है। ओके, तो आइए हम बात करेंगे यहाँ से। कहता है our body needs energy to do all types of work in our daily life. हमारे बॉडी को ना एनर्जी चाहिए होता है, किस लिए, तो अलग-अलग वर्क को करने के लिए। डेली जो भी हम काम करते हैं अपने लाइफ में उसके लिए हमको एनर्जी चाहिए हमारे बॉडी को। अगर एनर्जी नहीं मिलेगा तो हमारा बॉडी काम नहीं कर सकता है। ओके, नेक्स्ट देखिए एनर्जी हमको मिलता कहाँ से है, तो ये है carbohydrate and fats are the nutrients that provide energy to our body and thereby help in perform various functions. Okay, तो अभी जो न्यूट्रिएंट है मेरा कार्बोहाइड्रेट और फैट, ये क्या करता है, हमारे बॉडी को एनर्जी देता है और इस वजह से ना हम लोग अलग-अलग तरह के काम को कर पाते हैं।
Fats not only provide energy to our body but also keep us warm. जो फैट है, ये जो न्यूट्रिएंट है फैट, ये केवल हमारे बॉडी को एनर्जी नहीं देता है, इसके साथ साथ हमारे बॉडी को वार्म भी रखता है। कीप्स, कीप अस वार्म, है ना, हमारे बॉडी को गर्म रखता है। ओके, Food stuff, वैसे food items, food stuffs containing carbohydrates and fats are therefore called energy giving foods. और इसलिए वैसे फूड स्टफ्स जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स या तो फिर फैट प्रेजेंट हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एनर्जी गिविंग फूड्स कहते हैं। तो ये हम लोग लर्न करेंगे कि एनर्जी गिविंग फूड हम लोग किसको कहते हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट हो या फैट प्रेजेंट हो, वो हमारा क्या कहलाता है, एनर्जी गिविंग फूड कहलाता है। अब देखेंगे हम लोग एग्जाम्पल्स, तो इसमें आएगा हमारा rice, wheat, maize, sugar, potatoes, honey, sugar cane are some of the main sources of carbohydrates. मतलब ये सब जो है ना, ये क्या है, एनर्जी गिविंग फूड आइटम्स हैं। ये सब हमारे क्या हैं, एनर्जी गिविंग फूड आइटम्स हैं। ओके, ये हम लोग लर्न कर लिए। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर हम लोग पिक्चर भी देख सकते हैं एनर्जी गिविंग फूड का। तो ये पिक्चर हम लोग को ड्रॉ नहीं करना है, बस केवल दिखाया गया है कि कौन-कौन से फूड आइटम है जिससे हम लोगों को एनर्जी मिल रहा होता है। ओके, चलिए, तो यहाँ पे लिखा हुआ है some sources of carbohydrates. Carbohydrates जिसमें पाए जाते हैं वो सारे फूड आइटम्स को यहाँ पे दिखाया गया है। आइए यहाँ पे डू यू नो है, इसकी बात हम करेंगे। कहता है one gram of carbohydrate gives about four kilo calories of energy. One gram जो कार्बोहाइड्रेट होगा वो कितना एनर्जी हमको देगा, about four kilo calories energy हमको देगा। While one gram of fat gives about nine kilo calories of energy. देखिए अभी ना वन ग्राम की बात किया गया है, वन ग्राम जो है कार्बोहाइड्रेट वो कितना एनर्जी दे रहा है, तो फोर किलो कैलोरीज। वहीं वन ग्राम हम बात करते हैं कि इसका फैट का, तो वो कितना एनर्जी देगा हम लोग को, नाइन किलो कैलोरीज। तो हमने यहाँ से क्या समझा कि फैट्स हमको ज़्यादा एनर्जी देता है किसके रिस्पेक्ट में, तो कार्बोहाइड्रेट के रिस्पेक्ट में। जितना एनर्जी हमको कार्बोहाइड्रेट दे रहा है उसका डबल से भी ज़्यादा एनर्जी हमको कौन दे रहा है, फैट्स दे रहा है। ओके, तो आइए यहाँ पे देखेंगे फैट्स के कुछ सोर्सेस को। तो देखिए यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं प्योर घी है, ओके, तो यहाँ पे बटर हो गया, और क्या है, ऑयल हो गए, और क्या है, घी है, nuts and meat are rich sources of fats. तो फैट, फैट जिसमें पाया जाता है वो कौन कौन से फूड आइटम है, तो आप देखिए ये चिकन हम लोग देख रहे हैं, मीट, ओके। उसी तरह से यहाँ पे हम लोग ऑयल्स को देख रहे हैं, फिर बटर, ये घी है, प्योर घी है, तो ये नट्स हैं, है ना। ये सब में क्या है ना, हमको मिलेगा ज़्यादा मात्रा में क्या मिलेगा, फैट्स में फैट मिलता है, ओके। तो ये हमारे क्या कर लेंगे, एनर्जी गिविंग फूड कर लेंगे। चलिए फर्स्ट हम लोग का हो गया एनर्जी गिविंग फूड। अब दूसरा हमारे पास है बॉडी बिल्डिंग फूड्स। तो बॉडी बिल्डिंग फूड्स मतलब जिसमें प्रोटीन्स पाए जाएंगे उसको हम लोग कहेंगे बॉडी बिल्डिंग फूड्स। देखिए proteins help our body to grow and repair the worn out tissues. तो हमारे बॉडी में प्रोटीन का क्या काम है, तो ग्रो करना। हमारा body day by day grow करता है, तो उसमें कौन हेल्प कर रहा होता है, प्रोटीन, ओके। और जो टिश्यू है हमारे बॉडी में, जो टिश्यू डैमेज हो गए हैं उसको भी रिपेयर करने का काम करता है कौन, प्रोटीन। जैसे कहीं भी कोई भी पार्ट में हम लोग को इंजर्ड हो जाते हैं, ओके, तो वहाँ जो पार्ट मेरा सेल डैमेज हो जाता है उसको कौन रिपेयर करता है, तो प्रोटीन रिपेयर करता है। अब प्रोटीन कौन-कौन से फूड आइटम में पाए जाते हैं, तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, हम लोग एग्स देख रहे हैं, मिल्क देख रहे हैं, ओके, पल्सेस को देख रहे हैं, चीज़ है ये अपना, नट्स है, तो ये सब क्या सब क्या है ना, सोर्सेस ऑफ प्रोटीन्स हैं। आइए food food stuffs containing proteins are called body building foods. तो आपसे पूछा जाए कि बॉडी बिल्डिंग फूड किसको कहेंगे हम लोग, तो बस आप एक सेंटेंस में आंसर दीजिए, food stuffs containing proteins are called body building foods, okay. Next है different, different food items contain different types of proteins. अलग अलग जो फूड आइटम है ना उसमें अलग अलग तरह के प्रोटीन्स होते हैं। Our body, our food should therefore include more than one source of protein to fulfil our different needs, okay. अलग अलग फूड आइटम में ना अलग अलग टाइप्स के प्रोटीन्स होते हैं। देखिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स की बात की गई है, तो हमारे बॉडी को ना अलग अलग फूड आइटम चाहिए जिसमें अलग अलग तरह के प्रोटीन्स पाए जाते हो, ओके, ताकि जो हमारे बॉडी के नीड्स हैं वो उसको पूरा हो सके। यहाँ पे है milk, cheese, pulses, nuts, eggs and fish are some of the main sources of proteins. ये सब प्रोटीन के मेन सोर्सेस हैं और ये सारे फूड आइटम्स को हम लोगों को लेना चाहिए, ओके, ताकि हमारे बॉडी के जो नीड्स हैं वो पूरा हो सके। तो चलिए प्रोटीन जिसमें प्रेजेंट होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, बॉडी बिल्डिंग फूड्स कहते हैं। ये हम लोगों ने देख लिया, इसका एग्जाम्पल भी देख लिया। चलिए आगे देखेंगे, कहते हैं प्रोटेक्टिव फूड्स क्या होते हैं, ओके।
तो प्रोटेक्टिव फूड्स मतलब जो हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करके रखेगा क्या चीज़ से, तो बीमारी से, डिजीज से। डिजीज ना हो वो वो फूड आइटम हमारा क्या कहलाएगा, प्रोटेक्टिव फूड। तो इसमें कौन से न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होंगे, तो यहाँ पे जो न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होगा वो कहलाएगा विटामिन्स एंड मिनरल्स। समझ गए? तो अभी वैसा फूड आइटम जिसमें विटामिन्स और मिनरल्स प्रेजेंट हो उसको हम क्या कहेंगे, प्रोटेक्टिव फूड्स कहेंगे। आइए हम देखते हैं। Vitamins and minerals are the nutrients which protect our body from diseases and keep us healthy. तो अभी आपने क्या देख लिया कि विटामिन और मिनरल्स ये दो ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो हमारे बॉडी को डिजीज से बचा के रखता है, है ना। Food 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 stuffs containing vitamins and minerals are called protective foods. तो अभी आपसे क्वेश्चन करें कि प्रोटेक्टिव फूड क्या है, तो आप क्या जवाब देंगे? आप एक ही लाइन में आंसर करेंगे, food stuffs containing vitamins and minerals are called protective foods, और ये हमारे बॉडी को डिजीज से बचा के रखता है। There are many types of vitamins needed by our body. देखिए हमारे बॉडी को ना अलग अलग तरह के विटामिन्स की आवश्यकता होती है। हाँ, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E and vitamin K are the main types of vitamins that help us to stay healthy. तो कौन कौन से विटामिन्स हैं जो हमारे बॉडी को हेल्दी रखते हैं, तो हमने देख लिया A B C D E K। ये क्या है ना, विटामिन्स के नेम है जो हमारे बॉडी को डिजीज से फ्री रखेंगे, डिजीज नहीं होने देंगे। ओके, आइए हम बात करते हैं आगे। Our body needs these vitamins in a small quantities only. Vitamins की ना बहुत कम मात्रा चाहिए हमारे बॉडी को, बहुत ज़्यादा मात्रा नहीं चाहिए, केवल स्मॉल अमाउंट चाहिए। They are present in different food items, और ये जो विटामिन्स के नेम हम लोग देखें वो अलग अलग फूड आइटम्स में प्रेजेंट होते हैं। We should include all such items in our food. और ये जितने भी फूड आइटम हैं वो सारे फूड आइटम्स को ना हम लोगों को लेना चाहिए ताकि हमारे बॉडी को सारे विटामिन्स मिल जाए। आइए यहाँ पे हम देखेंगे टेबल, और जो टेबल आप देख रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको ज़रूर से लर्न कर लीजिएगा कि कौन-कौन सा सोर्स है विटामिन्स का और उसका क्या फंक्शन है हमारे बॉडी में। तो पहला आप देखिए, फर्स्ट है हमारा विटामिन ए, और इसका क्या सोर्स है, तो spinach, carrot, milk, butter, eggs, yellow fruits like mango and papaya. ये क्या हो गया, सोर्स होगी। ये क्या काम करता है हमारे बॉडी में, तो इसका फंक्शन क्या है, it is necessary for good eyesight and healthy skin. हमारे बॉडी में जो स्किन है ना उसको हेल्दी बना के रखेगा, स्किन को स्ट्रॉन्ग रखेगा। और आई साइट मतलब दृष्टि, आँख की जो दृष्टि है, रोशनी, उसको भी स्ट्रॉन्ग रखेगा। ओके, तो हम लोग ये विटामिन ए के फंक्शंस को देख लिए। अब दूसरा हमारे पास विटामिन बी, इसका क्या सोर्स है, इसका क्या फंक्शन है, ये हम लोग देखेंगे। कहता है green leafy vegetables, soybean, milk, beans, peas, ये सब क्या है ना इम्पोर्टेंट सोर्स है किसके, विटामिन बी के। और इसका क्या फंक्शन है, तो it is required for healthy skin and proper functioning of nerves. तो हेल्दी स्किन आप समझ रहे हैं, अपना स्किन बॉडी का जो आउटर कवर है वो क्या कहलाता है, स्किन कहलाता है। ओके, और स्किन क्या है, सबसे बड़ा ऑर्गन है अपने बॉडी का, ये जानते हैं हम लोग। ये उसके बाद दूसरा proper functioning of nerves. Nerves क्या है ना, तो हमारे बॉडी में जो ब्लड सर्कुलेट होता है पूरे बॉडी में, वो पाइप्स के थ्रू हो रहा होता है, और वो सब पाइप्स में एक अपना क्या है ना नर्व्स, नर्व्स भी होगा। ओके, तो आइए नर्व्स को ये प्रोटेक्ट करके रखेगा, प्रॉपर फंक्शनिंग वहाँ पे दे रहा होता है। नेक्स्ट हमारे पास है आ, और विटामिन सी, इसका क्या सोर्स है, तो देखिए ऑरेंज, लेमन, आंवला, टोमेटो, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, मतलब जितने भी फ्रूट्स हैं उसमें से आप कहिए कि जो खट्टे फ्रूट्स हैं, साइट्रस फ्रूट्स हैं, उसमें हमारा क्या है ना विटामिन सी पाया जाता है। साइट्रस फ्रूट्स आप समझ रहे हैं ना, जिसमें जिस जिसको जो खाने में हमको खट्टा लगता है, ओके, सॉर इन टेस्ट है, उसमें क्या है ना विटामिन सी प्रेजेंट है ऑलमोस्ट। और अभी इसका क्या फंक्शन है, तो it is needed for proper functioning of blood vessels, keep for keeping gums healthy, okay, and for healing of wounds. तो जब कभी हम लोग को आ, कहीं पे अगर चोट लग जाता है तो आप देखते हैं ना बॉडी में घाव हो जाता है, देखिए वुंड्स, तो वो जो वुंड्स है ना उसको ये क्या करेगा, जल्दी से भर देगा, हीलिंग मतलब ठीक कर देना। और जो अपना गम्स है, मसूड़ा है, दांत में मसूड़ा जो होता है आप जानते हैं, वो क्या है ना उसको भी हेल्दी रखेगा। ओके, कौन, विटामिन सी। तो आगे देखिए ब्लड वेसल्स को भी ये स्ट्रॉन्ग रखेगा, ओके, उसको प्रॉपर फंक्शनिंग होगा। और लास्ट में हमारे पास है डी, और इसका क्या काम कहाँ से मिलेगा, तो सनलाइट हो गया मेन सोर्स, ओके। इसके अलावा हमारे पास है milk, eggs, butter, fish, cod liver oil, ये सब क्या है विटामिन डी के सोर्सेस हैं। तो ये हमको क्या करेगा, it is required for healthy bones and teeth. हमारे बॉडी का जो बोन है वो हेल्दी रहे और दांत भी स्ट्रोंग रहे, इसलिए हमको कौन सा विटामिन चाहिए, तो विटामिन डी चाहिए। आइए हम यहाँ पे पिक्चर के थ्रू देखेंगे सोर्सेस ऑफ विटामिन ए। तो विटामिन ए के कौन कौन से सोर्स हैं, आप देखिए मिल्क यहाँ पे हमको लोग दिख रहा है, एग्स दिख रहा है, फ्रूट्स दिख रहा है, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स दिख रहे हैं, ओके। विटामिन बी को भी दिखाया गया है। इसी तरह विटामिन सी को देखिए फ्रूट्स दिखाया गया है, साइट्रस फ्रूट्स, है ना, सॉर इन टेस्ट जो होता है। और फिर अपना विटामिन डी दिखाया गया है, milk, butter, eggs, cod liver oil, okay. चलिए अब यहाँ पे हमारे पास डू यू नो है जो कि इम्पोर्टेंट होगा। कहता है our body makes vitamin D in the presence of sunlight. हमारा बॉडी ना सनलाइट के प्रेजेंस में कौन सा विटामिन बना लेता है? विटामिन डी बना लेता है। Vitamin D helps our body to use calcium for, for strengthening our bones and teeth. हमारे जो बोन्स हैं और जो टीथ हैं उसको स्ट्रॉन्ग बना के रखेगा कौन? तो कैल्शियम। और कैल्शियम कैसे यूज हो रहा है? तो विटामिन डी के हेल्प से। विटामिन डी जो है ना वो हेल्प करता है हमारे बॉडी को कैल्शियम को यूज करने के लिए। और कैल्शियम यूज होता है हमारे बॉडी में, उससे क्या हो रहा है, अपना बोन्स और टीथ जो है वो स्ट्रॉन्ग हो रहा है। तो ये आप कह सकते हैं कि विटामिन डी बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, तभी तो हमारा बॉडी का जो बोन्स है और टीथ है वो स्ट्रॉन्ग रहेगा। नेक्स्ट हम आएंगे नेक्स्ट पेज पर। यहाँ पे हम देख रहे हैं besides vitamins our body also needs many different minerals for staying healthy. Vitamins के अलावे हमारे बॉडी को ना मिनरल्स भी चाहिए, ओके, ताकि हमारा बॉडी हेल्दी बना रहे। Different animals like, different minerals like calcium, phosphorus, iron, iodine are an important part of our body. तो देखिए कौन-कौन से मिनरल्स हैं इसके बारे में बात करेंगे। इसमें कैल्शियम आ गया, फास्फोरस आ गया, आयरन है, आयोडीन है, ये सब क्या है ना इम्पोर्टेंट मिनरल्स हैं जो हमारे फूड आइटम में पाए जाते हैं। Minerals are needed by our body in a small amount only. अब देखिए जो मिनरल्स हैं वो भी ना हम हमारे बॉडी को ज़्यादा नहीं चाहिए, बस थोड़ी मात्रा चाहिए, स्मॉल अमाउंट में ही मिनरल्स चाहिए। अभी भी मिनरल्स को देख सकते हैं, यहाँ पे हम लोगों को कॉलम बना के दिया एक तरफ, और दूसरे ही तरफ उसका सोर्स भी दिया गया है, और उसके साथ ही यहाँ पे हम लोग उसके फंक्शंस को भी देखेंगे। तो पहला मिनरल क्या है? कैल्शियम। इसका क्या सोर्स होगा? तो milk, green leafy vegetables and और भी होंगे। तो अभी टू सोर्सेस दिया हुआ है। और आइए इसका क्या फंक्शन है, तो it is required for healthy bones and teeth. हमारे बॉडी में जो बोन्स हैं ना और टीथ हैं उसको ये क्या करेगा, हेल्दी बना के रखेगा। नेक्स्ट है फास्फोरस। फास्फोरस कहाँ से मिलेगा? Milk, egg, fish, green vegetables and pulses. अभी इसका क्या फंक्शन है, तो सेम हो गया, For healthy bones and teeth. Okay, तो कैल्शियम एंड फास्फोरस का लगभग लगभग फंक्शन सेम हो गया। फिर आते हैं आयरन। अभी देखिए आयरन का क्या सोर्स है, तो pulses, nuts, spinach, beans and apples. क्या फंक्शन है बॉडी में, तो it is required for the formation of haemoglobin. Haemoglobin क्या होता है, तो हीमोग्लोबिन हमारे ब्लड का पार्ट है और जिसके वजह से हमारा ब्लड ना किस तरह का होता है, रेड कलर का होता है। और ये जो हीमोग्लोबिन है ये ब्लड में कैसे बन रहा होता है, तो आयरन के हेल्प से बन रहा होता है। ओके, यहाँ पे साफ लिखता है it is required for the formation of haemoglobin in our blood and to protect us from infection. हमारे बॉडी को इन्फेक्शन से बचा के रखता है और हीमोग्लोबिन बनने में हेल्प करता है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास होगा आयोडीन, इसकी बात करते हैं। कहता है iodised table salt, sea food like fish and prawns, ये सब क्या हो गए, आयोडीन के सोर्स हो गए। अभी आयोडाइज्ड टेबल सॉल्ट आप सबसे अच्छा सोर्स मानिए कि हम लोग के घर में अवेलेबल रहता है आसानी से। ऐसे सी फूड भी है, सी फूड मतलब समुद्र से मिलने वाले फिश हो गए, जैसे फिश है, प्रॉन्स है, ये सब हमको मिलता है, आयोडीन वहाँ से मिल जाएगा। It is necessary for normal growth and development of our body. हमारे बॉडी के नॉर्मल ग्रोथ के लिए और डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी होता है। ठीक है, तो हमने अभी क्या देख लिया, अलग-अलग मिनरल्स देख लिए और उसका क्या सोर्स है ये भी देख लिए और उसका क्या फंक्शन है ये भी हम लोगों ने देख लिया है। तो आप इसको ज़रूर रिमेंबर करेंगी। फिर आते हैं हमारे पास इसके अलावे है अदर एसेंशियल्स। जो अभी हमने देख लिया न्यूट्रिएंट्स, वो न्यूट्रिएंट्स के अलावे भी हमको हमारे बॉडी को कुछ और भी चाहिए होता है। उसमें पहला है रफेज। ओके, तो आइए हम रफेज की बात करते हैं। कहता है roughage is the fibre present in food. We get it mainly from fruits, vegetables, pulses, whole grains. देखिए इसका क्या सोर्सेस है, तो जो भी वेजिटेबल्स हैं, जो फ्रूट्स हैं, वो वहाँ से हमको क्या मिल रहा होता है ना, रफेज मिल रहा होता है। और इसका क्या काम बॉडी में, ये जो फाइबर है ना वो हमारा क्या है, रफेज है। तो fibre does not provide any nutrient to our body. हमारे बॉडी में ना ये रफेज कोई न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड नहीं करता है। However it helps our body to get rid of undigested food. लेकिन हमारे बॉडी में जो अनडाइजेस्टेड फूड रह जाता है उसको बॉडी से बाहर करने में ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। It also helps us to avoid over eating, है ना, हमारे बॉडी को ज़्यादा ओवर ईटिंग से भी रोकता है। Roughage is therefore a very important part of our food. इसलिए हम कह सकते हैं कि रफेज जो है वो हमारे फूड आइटम का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। ओके, तो हम लोग रफेज को कहाँ से, कहाँ से मिलेगा हमको रफेज? तो फ्रूट से मिलेगा, वेजिटेबल्स से मिलेगा, है ना, पल्सेस से मिलेगा, ग्रेन से भी मिलता है। तो ये सब फूड आइटम को हम लोग इंक्लूड करेंगे अपने फूड में। फिर आते हैं वाटर। तो वाटर तो आप जानते हैं कि ये इम्पोर्टेंट है, इसके बिना फूड का डाइजेशन ही नहीं हो पाएगा, है ना। तो water is essential for our body to function properly. Water helps in different digestion of food. Water क्या हेल्प कर रहा है? तो फूड आइटम को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, digestion of food. Okay, and absorption of nutrients to our body. जो फूड आइटम डाइजेस्ट हो गया उसमें जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो हमारे बॉडी में एब्जॉर्ब होंगे, इसमें भी हेल्प करता है कौन? Water. It also helps in throwing out waste from the body. Body में जो वेस्ट बन जाता है ना, वो वेस्ट को बॉडी से बाहर थ्रो करने में भी हेल्प करता है कौन? Water. We should drink at least eight to ten glasses of water every day. और इसलिए हम लोग को वाटर बहुत ज़्यादा मात्रा में लेना चाहिए। कितना? तो लगभग लगभग at least eight, eight glasses of water every day हम लोग को लेना ही चाहिए। अब हमारे पास नया टॉपिक आ गया, ये है बैलेंस डाइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा कि बैलेंस डाइट क्या होता है। ओके, तो आइए हम इसके बारे में बात करते हैं। कहता है different nutrients perform different functions in our body and help to and help us to stay healthy. जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं हम लोगों ने देख लिया, सारे न्यूट्रिएंट्स हमारे बॉडी के लिए आवश्यक हैं और सभी न्यूट्रिएंट्स अलग-अलग फंक्शंस को पूरा करते हैं हमारे बॉडी में। अब कहता है absence of any one of the nutrients may cause a disease. अभी कोई भी न्यूट्रिएंट्स अगर एब्सेंस हो गया तो हमारे बॉडी में ना डिफेक्ट हो सकता है, डिजीज हो सकता है। All nutrients are not present, not available in any one food item. केवल एक ही फूड आइटम में सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। For example sugar contains carbohydrate but does not contain fats. देखिए जो शुगर है ना उसमें क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है लेकिन फैट नहीं होता है, प्रोटीन नहीं होता है, मिनरल्स नहीं होते हैं। ओके, उसी तरह हम बात करेंगे fruits and vegetables contain vitamins and minerals but lack protein and fats. जितने भी फ्रूट्स हैं ना उसमें अक्सर विटामिन्स और, अ, विटामिन्स पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं, लेकिन उसमें प्रोटीन और फैट की कमी होती है। Okay, sometimes children are in that in the habit of avoiding some food items. कभी-कभी बच्चे कुछ फूड आइटम्स को नहीं खाते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ओके, Over the years a particular nutrients then remain remains missing from their diet. This can affect their growth and proper functioning of body. तो अभी हमने क्या सीखा कि अगर कोई भी एक पार्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलता है हमारे बॉडी को लंबे समय तक, तो उससे क्या होगा ना, वो अफेक्ट होगा ग्रोथ, ओके, ग्रोथ अफेक्ट होगा और बॉडी प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर सकेगा। तो बैलेंस डाइट आखिर क्या है? तो वैसा डाइट जिसमें सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हो उसको हम लोग कहेंगे बैलेंस डाइट। तो देखिए लिखता है ना, we should therefore always take a diet which contains all the nutrients in appropriate amounts. तो हम लोग को इस तरह के न्यूट्रिएंट्स लेने, इस तरह के Food आइटम लेने हैं जिसमें लगभग लगभग सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हो, ओके, और वो भी कितना, तो उचित मात्रा में, अप्रोप्रिएट अमाउंट में प्रेजेंट हो, वैसा हम लोग को डाइट लेना है। It should also contain a good amount of roughage and water. Such a diet is called a balanced diet. और उस तरह का जो डाइट होगा वो क्या कहलाएगा, बैलेंस डाइट कहलाएगा। मतलब वैसा डाइट जिसमें लगभग लगभग सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हो, उसके साथ साथ रफेज भी हो, वाटर भी हो, तो वो हमारा कहलाएगा balance diet. People need different amount of nutrients according to their age and work they do. तो जो भी पीपल हैं उसको उसके एज के अकॉर्डिंग न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है। किस तरह का वो फंक्शन काम करते हैं अपने लाइफ में, उस अकॉर्डिंग उसको ना न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है। ओके, आइए यहाँ पे हम देखते हैं। कहता है for growing children it is very important to have a diet that contains more of protein, carbohydrates and fat. जो बच्चे ग्रोइंग स्टेज में होते हैं, है ना, देखिए ग्रोइंग चिल्ड्रेन, ग्रोइंग स्टेज मतलब आप समझ रहे हैं ना चाइल्डहुड, तो उस समय ना उसके उसके Food आइटम में क्या क्या होने चाहिए, तो उसके Food आइटम में प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, इसकी मात्रा ज़्यादा होने चाहिए। Old people who are not very active need less energy. जो ओल्ड पीपल हैं वो ज़्यादा एक्टिव नहीं होते हैं, वो उस तरह के फंक्शन नहीं करते हैं, वो अब ज़्यादा एक्टिव नहीं होते हैं। एक्टिव नहीं होने का मतलब वो काम नहीं करते हैं, ओके, तो उसको ना ज़्यादा एनर्जी की आवश्यकता नहीं होती है, तो उसे ज़्यादा प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट फैट्स की आवश्यकता नहीं होती। They therefore need less of carbohydrates and fats, और इसलिए उस तरह के पर्सन को ज़्यादा मात्रा में कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता नहीं होती है। तो अभी हमने क्या देख लिया, बैलेंस डाइट, और यहाँ पे हम लोग पिक्चर भी देख सकते हैं कि बैलेंस डाइट में क्या-क्या इंक्लूड होगा। तो बैलेंस डाइट में अपना इंक्लूड हो जाएगा फ्रूट्स भी आने चाहिए, वेजिटेबल्स भी आने चाहिए, पल्सेस भी आए, ओके, हम लोग मिल्क भी लें और ये सारे फूड आइटम को हम लोग मिला के लें तो वो हमारा डाइट जो होगा वो कहलाएगा बैलेंस डाइट। क्लियर, समझ गए? अभी ना हम लोग मिल्क को कह सकते हैं बैलेंस डाइट, चूँकि मिल्क में लगभग लगभग सारे चीज़ पाए जाते हैं। तो आइए अब हम कीवर्ड्स की बात करते हैं। यहाँ पे कीवर्ड्स में हमारे पास पहला क्या है, तो है बैलेंस डाइट और diet which contain all the nutrients, roughage and water in right amounts, वो कहलाएगा हमारा बैलेंस डाइट। तो इसको हम लोग लर्न कर लेंगे, आ सकता है एग्जाम में। फिर आता है carbohydrates, the nutrient which gives us energy, वैसा न्यूट्रिएंट जो हमको एनर्जी देगा वो क्या कहलाएगा हमारे लिए, कार्बोहाइड्रेट कहलाएगा। फिर न्यूट्रिएंट्स क्या है, तो the substances present in our food which are needed by our body to grow and stay healthy. तो न्यूट्रिएंट्स क्या है, फूड आइटम में पाए जाने वाले सब्सटेंसेस हैं जो हमारे बॉडी के लिए आवश्यक होते हैं, हमारे बॉडी के ग्रो करने के लिए और बॉडी को हेल्दी रखने के लिए। फिर प्रोटीन्स की बात करें तो प्रोटीन्स क्या है ना, the nutrient which help us to grow, जो हम लोग को ग्रो करने में हेल्प करता है। फिर आते हैं roughage, the fibres present in food which help to get rid of undigested food, जो फूड आइटम अनडाइजेस्टेड है उसको बॉडी से बाहर निकालने में हेल्प करता है कौन, रफेज। फिर है vitamins, the nutrients which help us to stay healthy and disease free, है ना, बीमारी से जो बचा के रखता है उस तरह के न्यूट्रिएंट को क्या कहते हैं हम लोग, विटामिन्स कहते हैं, और ये हेल्दी भी रखता है हमारे बॉडी को। तो अभी ना हम लोगों ने क्या देख लिया, पूरे चैप्टर को एक बार हम लोगों ने देख लिया है। सो आप इसको बार बार वीडियो देखिए और आप यहाँ से समझिए। Okay, so I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.